जानेंगे इस कारोबारी सप्ताह नॉन agri कमोडिटीज़ यानी प्रेशियस मेटल्स, base metals और एनर्जी कॉम्प्लेक्स में क्या रुख रह सकता है। तो शुरुआत gold और silver से ही करते हैं। हमने देखा कि gold ने इस सप्ताह भी 1800 डॉलर के करीब की क्लोजिंग दिखाई है और जिस प्रकार हमने पिछले हफ्ते 1780 डॉलर के करीब के सपोर्ट की बात की थी, वो इस हफ्ते हमने प्राइसेस को छूते हुए देखा और वहाँ से करीबन 25 से 30 डॉलर की रिकवरी देकर 1810 तक के लेवल जो है वो छूते हुए देखा। उसी प्रकार स्पॉट silver ने 22.8 से 22.9 डॉलर्स के आसपास की क्लोजिंग दी है, यानी जो निचले स्तर से यानी 22 डॉलर 20 सेंट के करीब सपोर्ट थे वो एक बार बाज़ार ले चुका है। डोमेस्टिक फ्रंट पे वहीं पर हमने देखा कि जो एम सिक्स gold prices हैं वो अड़तालीस हज़ार के करीब या उसके आसपास ही ट्रेड कर रही हैं और कहीं ना कहीं फोर्टी सेवन एट हंड्रेड और फोर्टी सेवन नाइन हंड्रेड की जोन में जो हमने सपोर्ट डिस्कस किए थे वो अभी भी बाज़ार ले रहा है और हर बार हमने देखा है दो या तीन बार एक रिकवरी या रैली देखने मिली है। हालांकि पिछले हफ्ते स्पेसिफिकली जो रुपी में अप्रिसिएशन हुआ या रुपए में तेज़ी आई डॉलर के अगेंस्ट, उसके चलते डोमेस्टिक gold प्राइसेस जो थी वो ज़्यादा बढ़ नहीं पाई, लेकिन हमने फिर भी अड़तालीस हज़ार के का you know लगभग ऊपर एक क्लोजिंग आते हुए देखी है। वहीं चांदी की बात करें तो चांदी ने इस हफ्ते gold के मुकाबले एक बेटर बैलेंस दिखाया है या एक प्रकार की तेज़ी ज़्यादा दिखाई है जो हमें पिछले हफ्तों में देखने नहीं मिली थी। इसका एक कारण ये भी है कि basemetals में तेज़ी लौटी है जो कहीं ना कहीं silver को निचले स्तरों पे सपोर्ट कर रही है। आ, आगे आने वाले हफ्ते में और शॉर्ट टू मीडियम टर्म में यही सलाह होगी कि जो भी डिप आती है अड़तालीस हज़ार के नीचे यानी फोर्टी सेवन एट हंड्रेड के आसपास, वहाँ पर बाइंग की पोजीशन बनाई जा सकती है। gold में फोर्टी सेवन फाइव हंड्रेड के नीचे स्टॉप लिया जा सकता है और इमीडिएट तौर पर forty eight thousand four fifty से फाइव हंड्रेड का एक लक्ष्य लेके चला जा सकता है। उसी तरह चांदी में बहुत बड़ी गिरावट तो नहीं, लेकिन इकसठ हज़ार पाँच सौ से इकसठ सात सौ तक के स्तर देखे जा सकते हैं और यहाँ पर अगर एक्यूमुलेट किया जाए इकसठ हज़ार के नीचे के स्टॉप के साथ तो कुछ दिनों में तिरसठ हज़ार दो सौ यानी सिक्सटी थ्री टू हंड्रेड तक के लक्ष्य लेके चला जा सकता है। वहीं पर अगर हम एनर्जी कॉम्प्लेक्स की बात करें तो कच्चे तेल में भी जो तेज़ी हमने पिछले हफ्ते से कंटिन्यू होते हुए देखी थी वो इस हफ्ते भी रिफ्लेक्ट हो रही है और पचपन सौ के ऊपर की क्लोजिंग देने में बाज़ार कामयाब हुआ है। इमीडिएट तौर पर जब तक तिरपन सौ पचास का स्तर होल्ड कर रहा है मार्केट, उस तब तक बाय ऑन डिप की एक स्ट्रैटेजी होगी, यानी जो भी करेक्शन आती है वहाँ पर बाइंग पोजीशंस बनाई जा सकती हैं। अपसाइड में छप्पन सौ पचास से छप्पन सौ अस्सी तक के स्तर हमें कच्चे तेल में देखने मिल सकते हैं। वहीं नेचुरल गैस में हमने देखा कि जिस तरह हमने पिछले हफ्ते दो सौ तिरानवे के ऊपर 305 से 308 तक की बात की थी, वही हमें आ, हमें देखने मिला और 305 तक के स्तर हमने देखे। लेकिन उसके बाद एक बड़ी करेक्शन देखने मिली तो 310 के जो रेजिस्टेंस की बात हुई थी वो फ़िलहाल निकलते हुए नहीं देखा और उसी तरह हमने प्राइजेस को ऊपरी स्तरों से फिसलते हुए भी देखा और जो क्लोजिंग है वो 280 के करीब की आई है। ऐसा लगता है कि जब तक दो सौ तिरानवे से दो सौ बयानवे के नीचे प्राइजेस ट्रेड कर रही हैं तब तक सेल ऑन रैलीज की सलाह होगी और डाउन साइड में 267 से 268 यानी जो रिसेंट लोज देखे गए थे वो दोबारा देखने मिल सकते हैं। वहीं पर basemetals में शानदार रैली या एक अच्छी खासी तेज़ी हमें देखने मिली। हमने कॉपर को, नियर मंथ कॉपर को खास करके 455 के ऊपर भी जाते हुए देखा और 730 से 725 के जब तक ऊपर ट्रेड कर रहा है तब तक जो भी डिप आएगी ऐसा लगता है कि एक बाइंग अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर सकती है और अपसाइड में करीबन सात सौ पैंसठ तक के स्तर हमें देखने मिल सकते हैं। वहीं पर निकल जो है एक अच्छा काउंटर लग रहा है basemetals में, जहां पर 1530 के ऊपर जब तक प्राइसेस सस्टेन हो रही है तब तक बाय ऑन डिप की रणनीति होनी चाहिए और अपसाइड में 1630 तक का एक मीडियम टर्म टारगेट यानी एक से दो हफ्ते का टारगेट लेके चला जा सकता है। एल्यूमिनियम में भी हमने अच्छी खासी तेज़ी बिल्डअप होते हुए देखी और 222 का स्तर क्रॉस करते ही हमने नेक्स्ट जो लेवल था 226 का वो टेस्ट होते हुए देखा। शॉर्ट टर्म में 222 के करीब मार्केट सपोर्ट ले सकता है और ऐसा लगता है ये जो तेज़ी है वो 230 से 231 तक एक्सटेंड होने की क्षमता रखती है। तो इस तरह जो basemetals कॉम्प्लेक्स है उसमें एम सी एक्स कॉपर, निकल और एल्यूमिनियम तीनों में ही तेज़ी का रुझान जो है फ़िलहाल दिखाई दे रहा है और ये तीन टॉप काउंटर्स हमें basemetals कॉम्प्लेक्स में देखने मिल सकते हैं। तो ये था एक जायज़ा कि आने वाले कुछ सेशंस में नॉन agri कमोडिटीज़ में क्या रुख देखने मिल सकता है। धन्यवाद।